नमस्कार दोस्तों, आज के इस खूबसूरत दिन में मैं आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, penny stock की एक बहुत ज़बरदस्त प्रेजेंटेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा अपने उन रिजल्ट्स के साथ में जो मैंने अपने जिन स्ट्रेटजी को मैंने एक स्टॉक के अंदर लगाया। और दोस्तों इस स्ट्रेटजी से मैंने इस स्टॉक के अंदर इस समय पर इक्कीस सौ छिहत्तर पॉइंट पैंतालीस परसेंट की रिटर्न बना रखी है। दोस्तों अगर आप इस प्रेजेंटेशन को सही से समझना चाहते हो और आप मेरी फ्री वेबिनार को भी ज्वाइन करना चाहते हो तो दोस्तों इस फ्री वेबिनार को ज्वाइन करने के लिए आपको ज्वाइन करना होगा हमारा व्हाट्सएप का रीडर्स ग्रुप, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको मुझे इस नंबर पर मैसेज भेजना है कि मैं आपको अपने व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट ग्रुप के अंदर ऐड कर लूँ। आने वाले वक्त में जब भी कभी मैं एक penny stock की फ्री वेबिनार रखूंगा तो मैं आपको उसके अंदर इन्फॉर्मेशन आपको भेजूंगा। एक आपको एक फॉर्म फिल करके मेरे को देना पड़ता है कि आप, जो कि DISCLAIMER फॉर्म होता है कि आप उस वेबिनार को केवल इन्फॉर्मेशन और एजुकेशन पर्पज से अटेंड करके चल रहे हो, और उसके बिहाफ पर अगर आप कोई भी मार्केट में जाकर ट्रेड करोगे तो आपके प्रॉफिट लॉस से मेरा किसी तरीके का मतलब कोई सरोकार नहीं होगा। तो ये एक DISCLAIMER फॉर्म भी उस समय पर मैं आपसे लेकर चलता हूँ। और एक आपको उसकी कॉस्ट पे करनी पड़ती है। कॉस्ट ये होती है कि उस वेबिनार को अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड करोगे तो दोस्तों आपको उसके बाद एक फीडबैक हमें जरूर भेजना पड़ेगा कि उस वेबिनार को अटेंड करने के बाद आपके अंदर किस तरीके की चेंजेस आ पाए और how good your investing time in that is. तो दोस्तों इसके बाद अब मैं आपका स्टार्ट करता हूं। तो मैं चाहूँगा कि आप पहले मेरे एक DISCLAIMER को पढ़ लीजिए। दोस्तों ये प्रेजेंटेशन एक एजुकेशन और informative video के लिए है। दोस्तों मैं इस वीडियो के माध्यम से मैं मेरे आने वाले वक्त में क्लाइंट्स को या मेरे जो एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स हैं उनको इन्फॉर्म करना चाहता हूं कि मैं एक स्टॉक इसके अंदर अपने गुल्लक पोर्टफोलियो में ऐड कर रहा हूं। मैं किसी भी तरीके से आपको प्रवोक करके नहीं चल रहा कि आप मेरे इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ में जाकर इन्वेस्ट करके चलो, क्योंकि दोस्तों इन्वेस्टमेंट करना स्टॉक मार्केट में रिस्की होता है और आपको हमेशा अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से कंसल्ट करने के बाद ही मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि आपका इन्वेस्टमेंट एडवाइजर आपकी रिस्क कैपेबिलिटीज़ को जानता है, आपके मनी मैनेजमेंट को भी समझता है और आपको सही गाइड कर कर चलता है। तो दोस्तों सभी डिस्क्लेमर्स को ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। दोस्तों अब मैं आपके साथ अपनी प्रेजेंटेशन स्टार्ट करता हूँ। देखो दोस्तों 12/11/2021 में मैं एक स्टॉक के अंदर, इसे मैंने अपनी प्रेजेंटेशन, इसे मैंने अपनी रिसर्च रिपोर्ट के अंदर भी ऐड किया है। दोस्तों 12/11/2021 में इस स्टॉक में मेरी एक पोजीशन है। इस पोजीशन में मैं इक्कीस सौ छिहत्तर पॉइंट पैंतालीस परसेंट की रिटर्न में बैठा हुआ हूँ। दोस्तों अब इसको, इसके पीछे के माइंडसेट को समझते हैं। तो दोस्तों penny stock को सेलेक्ट करना, दोस्तों डिटेल में मैं आपको पूरा समझा कर चलूंगा जब कभी हम, हम लोग अपनी वेबिनार रख रहे होंगे।
तो दोस्तों penny stock के अंदर इन्वेस्ट करना अपने आप में कबाड़ में से जुगाड़ ढूँढने के जैसा होता है। दोस्तों कबाड़ में से जुगाड़, दोस्तों कबाड़ में से जुगाड़ ढूंढना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि कबाड़ में से जुगाड़ ढूँढने के लिए आपको ज़रूरत पड़ती है सम सेट ऑफ स्किल्स की और एक बहुत बड़े एक्सपीरियंस की। तो दोस्तों अपने उस एक्सपीरियंस को मैं आपके साथ शेयर करके चलूँगा और मैं अपनी उन स्किल्स को आपको समझा कर चलूँगा अपनी फ्री वर्कशॉप के अंदर। दोस्तों धीरे धीरे मैंने एक ऐसे स्टॉक को ऑब्जर्व करना शुरू करा, एक ऐसा स्टॉक जो एक ऐसी कंपनी का स्टॉक था जो किसी और कंपनी के साथ भी एसोसिएटेड है, मतलब उसकी पेरेंट कंपनी कोई और है और ये उसकी एक आपके पास में सिस्टर कंपनी कह सकते हैं या आप कह सकते हैं आपके पास में एक सब्सिडरी कंपनी है। दोस्तों इस स्टॉक की बैलेंस शीट में आने वाले चेंजेस को मैंने ऑब्जर्व किया, मैंने न्यूज़ को ऑब्जर्व किया क्योंकि थोड़े से चेंजेस आते हैं तो न्यूज़ के अंदर भी चीज़ हाईलाइट होनी शुरू हो जाती है और फिर उसके साथ मैंने इसके टेक्निकल्स को देखना शुरू करा। अब दोस्तों फिर उसके बाद मैंने एक छोटी सिप को मैंने स्टार्ट किया। ये एक थोड़ा सा ब्रीफ आइडिया मैं आपको इसका देके चल रहा हूँ। दोस्तों स्मॉल सिप, सिप का मतलब क्या होता है? देखो दोस्तों गुल्लक एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर मेरे पास अगर धीरे धीरे करके सौ रुपये इकट्ठे हुए तो मैंने सौ रुपये गुल्लक के अंदर डाल दिए। जब मेरे पास दो हज़ार रुपये इकट्ठे हुए तो दो हज़ार रुपये मैंने गुल्लक के अंदर डाल दिए, मतलब दो हज़ार रुपये के मैंने स्टॉक्स खरीद के डाल दिए, हज़ार रुपये के स्टॉक्स खरीद के डाल दिए, बारह सौ के, पंद्रह सौ के, अठारह सौ के, दो हज़ार के, तीन हज़ार के मैंने स्टॉक खरीद के डाल दिए। मतलब अपने आइडियाज़ के लिए मैंने क्या करा, गुल्लक के अंदर कुछ पैसे इन्वेस्ट करके छोड़ दिए। ये सब कुछ बिल्कुल ऐसा है जैसे कि आप ये समझ के चलो कि हर बीज के अंदर एक पेड़ होने की संभावना छुपी होती है, मतलब हर बीज आने वाले वक्त में एक पेड़ बन सकता है, ये संभावना पूरी उस बीज के अंदर छुपी होती है। लोगों को केवल बीज दिखाई देता है, मालिक को केवल एक पेड़ दिखाई देता है। ये बीज जब जमीन के अंदर दबा होता है और उसको ऐसी संभावनाएँ मिलती हैं, ऐसी पॉसिबिलिटीज मिलती हैं जिसमें वो ग्रो कर सकता हो, दोस्तों उसके अंदर से एक अंकुर निकल के आता है और माली इसको पहचान लेता है। तब माली उस अंकुरित बीज के ऊपर अपना वक्त खर्च करता है और अपने रिसोर्सेज खर्च करके चलता है और धीरे-धीरे करके वो स्टॉक अपना ग्रो करना शुरू करता है। दोस्तों वो पेड़ बनता है और आने वाले वक्त में एक पूरा बगीचा तैयार होता है। इन पैरामीटर्स पर जाकर मैं किसी penny stock को सिलेक्ट करता हूँ। दोस्तों एक कंपनी को मैंने ऑब्जर्व करना शुरू करा कि इस कंपनी के फाइनेंशियल इंप्रोवाइज कर रहे हैं और ये नेगेटिव से पॉजिटिव हो रही है। 2018 से इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स में चेंजेस आ रहे हैं। 2012 में लिस्टेड ही कंपनी है। दोस्तों अब इस कंपनी के अंदर मैं इस कंपनी को और डिटेल में जब मैंने डिग किया तो मैं समझ पाया कि अच्छे चेंजेस इसके 2019 सितंबर के क्वार्टर से आने शुरू करे और दोस्तों जून 2020 ऑनवर्ड्स ये एक्सेलरेटेड प्रॉफिट्स अपने प्रपोज करके चल रही है। अब दोस्तों ये होता है कि कई बार ना ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स के अंदर मतलब मैं देखो इसका, इस सब्जेक्ट का एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, लेकिन मैं चाहूँगा कि मतलब जितनी मेरी समझ है मैं आपको समझा सकूँ कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स को दिखाने के लिए मैं कई बार एसेट्स को बेचकर भी एक प्रॉफिट का पार्ट दिखा दिया जाता है। पर दोस्तों एक चीज़ एक बार हो सकती है, एक चीज़ बार बार नहीं हो सकती और एक्सेलरेटेड पेस पर नहीं हो सकती। दोस्तों ये स्टॉक अब इस समय पर एक ऐसी स्टेबल जगह पर है जिस समय पर ये या तो टॉपिंग आउट हो रहा होगा या बॉटम आउट हो रहा होगा। अब दोस्तों इसके बारे में आपको समझा कर चलता हूँ। देखो दोस्तों, एक स्टॉक जब एक ऐसी जगह पर पहुंच जाता है जहां पर एक बड़े हैंड्स उसके अंदर चेंज हो रहे हों, एक अच्छा वॉल्यूम उसके अंदर दिखाई दे रहा हो और उस कंडीशन में वो जो स्टॉक है किसी जगह पर आपके पास में रुक रहा हो, मतलब कंसोलिडेट कर रहा हो, तो यहाँ से ये होता ही है कि या तो कोई इसके अंदर अपनी होल्डिंग बना रहा है या कोई अपनी होल्डिंग इसके अंदर से खाली कर रहा है। तो यहाँ पर हैंड्स क्या हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं। तो दोस्तों ये स्टॉक हाईली एक्टिव हो जाता है। तो दोस्तों इस स्टॉक को जब मैं समझ के चला तो इसके अंदर चौहत्तर से पचहत्तर परसेंट जो होल्डिंग है वो इसके प्रमोटर्स की है। चौहत्तर से पचहत्तर परसेंट होल्डिंग प्रमोटर के पास है और इस कंपनी के स्टॉक ने मेरे को इक्कीस सौ छिहत्तर परसेंट की रिटर्न निकाल कर अगर दे रखी है तो दोस्तों आप ये समझो कि इस कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो बहुत बढ़ चुका होगा और उस कंडीशन में वो जो प्रमोटर है वो एक बहुत अच्छे, एक बड़े प्रॉफिट के अंदर वो होगा। तो दोस्तों अगर इस स्टॉक के अंदर थोड़ा सा भी फॉल आएगा तो इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन में थोड़ा सा भी नुकसान होगा, तो मेरे छोटे से नुकसान की जगह प्रमोटर का एक बहुत बड़ा नुकसान होना होगा। तो मुझे लगा कि यार इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करने में कि ये सही जगह बनती है। तो दोस्तों ये मेरे पास में कुछ इसके मतलब कुछ वजह थी, इसको मैं मैंने सेलेक्ट किया। दोस्तों करंटली मैं इस स्टॉक को होल्ड करके चल रहा हूँ, तो ये मैं आपको इन्फॉर्म करके चल रहा हूँ। अब दोस्तों बात ये आती है कि ऐसा भी तो हो सकता है कि मतलब कि मैं मेरे क्लाइंट्स को इन्फॉर्म करके चल रहा हूँ कि वो खरीदें और मैं बेच दूँ, है ना। तो मैं आपको समझा के चलता हूँ। दोस्तों मैं हूँ एक सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट, मैं मेरी जिम्मेदारियों को ज़्यादा समझता हूँ। दोस्तों मेरे को आपसे अगर एक फ़ीस मिलेगी तो बीस तीस रुपये रोज़ की फ़ीस मिलेगी, छः महीने के लिए आप मेरे साथ में जुड़ोगे। पर दोस्तों आप ये समझो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी बड़ी बन जाती है कि सबसे पहले तो मैं आपको उस रैशनल्स के बारे में समझाकर सिखाकर चलता हूँ, जो कि मैं कि मतलब कि मैं इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट कर रहा हूँ। मैं आपको उसके स्टॉप लॉस के बारे में बताकर चलता हूँ, मैं इसके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के बारे में भी आपको बताकर चलता हूँ, मेरे पोर्टफोलियो में मैं इसको कितनी परसेंटेज वेटेज दे के चल रहा हूँ मैं आपको ये भी बताकर चलता हूँ, और अपनी उस वेटेज को धीरे धीरे करके मैं एडजस्ट करता हूँ और अच्छे रिटर्न्स निकालने के लिए ये भी मैं आपको इन्फॉर्म करके चल रहा होता हूँ। छः महीने तक आप मेरे साथ में चल रहे हो तो अगर। अब दोस्तों उस कंडीशन में अगर मुझे इस स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुक करना है या मुझे इस स्टॉक के अंदर अपने स्टॉप लॉस को इसको मैं टेल करके लेके जाना और वो स्टॉप लॉस मेरा हिट हो गया है, तो मुझे सबसे पहले अपने उस क्लाइंट को इन्फॉर्म करना होता है जिसने मेरे इस गुल्लक के इस पोर्टफोलियो के अंदर अपनी एक इन्वेस्टमेंट की है। दोस्तों मैं मेरे उस क्लाइंट को इन्फॉर्म करके चलता हूँ कि सर मेरा स्टॉप लॉस इसके अंदर हिट हो गया है और अब मैं इस जगह पर अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर दूंगा।
तो ये मैं अपने क्लाइंट को इन्फॉर्म करके चलता हूँ। क्लाइंट को इन्फॉर्म करने के पाँच दिन के बाद जाकर मैं अपनी उस पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर पाता हूँ। तो अब आप ये समझो कि अगर कभी वेडनेसडे या थर्सडे में जाकर मैंने मेरे क्लाइंट को इन्फॉर्म करा तो दोस्तों पाँच दिन तो आप ये समझो मेरी तो बहुत सारी ट्रेडिंग डेज उसके अंदर से निकल जाएंगे। दोस्तों फिर जाकर मतलब कि एक जितना जितना ही नीचे गिरेगा उतना उतना मेरा नुकसान होगा। क्लाइंट तो बेशक इसमें अगले दिन ही अपने प्रॉफिट को या क्लाइंट अगले दिन ही इसके अंदर अपने लॉस को बुक कर सकता है, पर उसके लिए मुझे पाँच दिन तक यहाँ पर बैठना पड़ता है, तो मेरी जिम्मेदारियाँ ज़्यादा बनती हैं। तो उस कंडीशन में मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके अंदर मैं मेरे क्लाइंट्स को जो चीज़ समझा कर चलता हूँ, तो मतलब जब एक मेरा जो कॉन्सेप्ट रहता है गुल्लक का वो रहता है कि मैं मेरे क्लाइंट्स को पहले आपके एक स्टॉक के अंदर एक पोजीशन बताता हूँ, एक छोटी पोजीशन बताता हूँ, और दोस्तों उसके कवर में मैं आपके साथ में दो स्टॉक्स रख के चलता हूँ जो मतलब जिनके अंदर भी इक्वल प्रोबेबिलिटीज हो सकती हैं, बट क्या है कि वो ज़्यादा स्टेबल है। तो उस कंडीशन में होता है कि जैसे जैसे वो पोर्टफोलियो ग्रो करना शुरू करता है, मैं उस पोर्टफोलियो में चेंजेस करता हूँ और मैं क्लाइंट्स के भी चेंजेस करा कर चलता हूँ। जैसे कि हाई के पास मैंने कोई प्रॉफिट बुक करा दिया, कोई पोजीशंस के अंदर चेंज कर दिया और फिर दोबारा से री एंट्री उसके अंदर ले ली हम लोगों ने। तो दोस्तों क्या होता है कि मैं एक अमाउंट को ही चर्न कर रहा होता हूँ, मतलब कोशिश ये रहती है कि मेरी कि मैं एक अमाउंट को चर्न करता रहूँ। और गुल्लक का कॉन्सेप्ट ये है कि मतलब कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट रहे इसके अंदर हफ्ते में दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, मतलब ऐसा कुछ रहे कि एक आपने अगर किसी चीज़ को परचेज करा तो वो आपके पास एक एवरेज प्राइस पर निकल कर आई हो, एक एक प्राइस पर निकल कर आई हो, एक एवरेज प्राइस पर निकली हो। दोस्तों जितने भी बड़े इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने जो एक बड़ी होल्डिंग क्रिएट की होती है वो एक एवरेज प्राइस पे क्रिएट की होती है। यही वजह होती है, अगर आप समझेंगे कि बहुत सारे ब्रोकर्स ऐसे होते हैं कि अगर आप डिलीवरी में कुछ भी परचेस करोगे तो उस पर ब्रोकरेज चार्ज नहीं करते। ब्रोकरेज कब चार्ज होती है? जब आप अपनी होल्डिंग को सेल करने के लिए जाते हो। तो देखो आपके पास बाय के ऑर्डर्स डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर हो सकते हैं, डिलीवरी में बाय के ऑर्डर्स डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर और डिफरेंट डिफरेंट प्राइस पर हो सकते हैं। तो आपने एक होल्डिंग को तैयार कर लिया और जब आप खाली करने के लिए जाओगे तो आपका एक ही ऑर्डर लगेगा सेल का, और उस कंडीशन में आपसे सेल साइड में आपसे एक ब्रोकरेज को चार्ज कर रहे होते हैं। तो दोस्तों ये वो कॉन्सेप्ट भी होता है जो आपकी समझ में आ गया होगा। देखो दोस्तों मैं किसी भी तरीके से आपको प्रोवोक करके नहीं चल रहा कि आप मेरे इन्वेस्टमेंट आइडियाज को समझो या इन्वेस्टमेंट आइडियाज में इन्वेस्ट करो, लेकिन मैं आपको इन्फॉर्म जरूर करके चल रहा हूँ। दोस्तों अब मैं आपको आगे की तरफ लेके चलता हूँ, ठीक है। तो देखो दोस्तों मैंने इस स्टॉक को एक छोटी सी परसेंटेज के साथ अपने गुल्लक के अंदर स्टार्ट किया है। अब दोस्तों क्या होगा, इस छोटी सी परसेंटेज में या तो छोटा सा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, या ऐसा हो सकता है कि अगर ये आपका टॉपिंग आउट ना होगा, एक बॉटमिंग आउट का प्रोसेस होगा जहां पर हैंड चेंज हो रहे हैं और ये एक स्टेबल हैंड्स के पास में जा रहा है, जिसके अंदर पहले हमारे आपके जैसे मतलब इन्वेस्टर्स थे, थोड़े पैसे लगा दिए प्रॉफिट आ गया और बाहर निकल गए, थोड़े पैसे लगा दिए प्रॉफिट आ गया बाहर निकल गए। तो दोस्तों उस कंडीशन में जब हमारे जैसे इन्वेस्टर्स इससे बाहर निकल जाएंगे, ऐसे इन्वेस्टर जो इस समय अच्छे प्रॉफिट में बाहर निकल जाएंगे इससे, तो दोस्तों उस कंडीशन में मुझे ऐसा लगता है कि जो नए इन्वेस्टर होंगे वो इसको एक नई जर्नी की तरफ लेकर जा सकते हैं। दोस्तों एक माइक्रो कैप कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी बनती है, एक स्मॉल कैप कंपनी ही एक मिड कैप कंपनी बनती है और एक मिड कैप कंपनी एक लार्ज कैप कंपनी बनती है। निफ्टी फिफ्टी की कंपनीज को जाकर अगर आप स्टडी करो तो निफ्टी फिफ्टी कंपनी के अंदर ऐसे स्टॉक्स हैं जो कभी penny stock हुआ करते थे, बस उनको किसी ने सही जगह पर समझ लिया और आज वो अपनी एक बड़ी होल्डिंग के साथ वहां पर बैठे हुए हैं। दोस्तों मैं फिर आपसे चाहूँगा आप इस वीडियो को केवल एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए समझ के चलिएगा। इस वीडियो के भी पर मैं आपको एक भी जगह प्रवोक करके नहीं चल रहा कि आप मेरी इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ में जाकर इन्वेस्ट करो। आप मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए जाओ तो अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से जरूर कंसल्ट करना, क्योंकि वही आपको समझता है, आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए आपको बता सकता है कि क्या चीज़ आपके लिए बेनिफिशियल है या क्या चीज़ नहीं। थैंक यू सो मच इस प्रेजेंटेशन को अटेंड करने के लिए। व्हाट्सएप में अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आपने मुझे मैसेज भेजना है, मैं आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट के अंदर ऐड कर दूंगा। Thank you so much, all the best.